हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश की। तो यार मध्य प्रदेश के हमने बहुत सारी चीजों पर डिस्कस कर लिया है। बारी है बहुत इंपॉर्टेंट चीज जहां से हर एक हर एक मध्य प्रदेश के पेपर में, एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और जो बात हम कर रहे हैं वो है मध्य प्रदेश की संस्कृति, कला, संस्कृति और हर एक चीज पर जो यहाँ पर होने वाली है, चित्रकला इत्यादि, ये सारी चीजें संस्कृति के अंदर ही आती, चाहे वो लोकगीत हो, लोकनाट्य हो, है ना, चित्रकला हो, सारी की सारी चीजें जो है वो संस्कृति के अंतर्गत आती है। तो दोस्तों में शेयर करना इसको भूलना नहीं है, लास्ट तक वीडियो को देखना है ताकि एक एक कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाए और सारे एग्जाम्स में जो भी एग्जाम आप देना चाह रहे हो उसमें इनसे संबंधित सारे के सारे क्वेश्चंस आपसे डिट्टो सही हो पाए। ठीक है, चैनल सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलना है क्योंकि मध्य प्रदेश की पूरी तैयारी आपकी यही इसी चैनल पर होने वाली। तो चलिए बात कर लेते हैं हम कहाँ, कला, संस्कृति, चित्रकला इत्यादि जो भी है सारी चीजों की मध्य प्रदेश। सबसे पहले तो शुरुआत करते हैं संस्कृति। तो क्या होता है संस्कृति? किसी समाज <clears throat> किसी समाज, क्षेत्र और विशिष्ट नृजातीय समूह, नृजाति मतलब एथनिक, एथनिसिटी की बात कर रहे हैं, दीर्घकालिक परंपराओं को जो चली आ रही हैं, चली आ रही हैं, जैसे उनका विचार हो गए, उनके विश्वास हो गए, उनके रहन सहन, खान पान, ये सारी चीजों को क्या करा जाता है, समग्र रूप से क्या कहा जाता है, संस्कृति कहा जाता है। यानी कि लंबे समय से किसी एक कल्चर की बात, कल्चर उसी को कहा जाएगा जिसको बार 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 किया जा रहा है एक समूह के द्वारा या फिर एक क्षेत्र विशेष के द्वारा, समाज के द्वारा, उसको संस्कृति कहा जाता है। अब हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में बहुत सारी धार्मिक, जातीय, नृजातीय और भौगोलिक विविधताएं पाई जाती हैं, बिल्कुल पाई जाती हैं, हम अभी डिस्कस कर ही रहे हैं, हर प्रकार से अलग अलग चीजें हैं। तो इसके अलग अलग सांस्कृतिक रूप है जो मध्य प्रदेश में व्याप्त है। तो मध्य प्रदेश संस्कृति की दृष्टि से बहुत समृद्ध हो जाती है, कला संस्कृति की वाहक है और विभिन्न विधाओं और रूपों के द्वारा संस्कृति का प्रकटीकरण किया जा सकता है, जो हम यहां पर देखने वाले हैं। कला एक और तो क्या है भैया, साइंटिफिक यानी वैज्ञानिकता और तकनीक को, जबकि दूसरी ओर रस को, भाव को, इनको क्या करती है, समाहित कर लेती है कला। तो ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। मध्य प्रदेश की समृद्ध विरासतें हैं संगीत में, नाट्य कला में, दर्शन में, साहित्य में, वास्तुकला आदि में। ठीक है, सो इन सभी प्रदेश को क्या है, रूप रंग जो है ये विशिष्ट पहचान दिला देते हैं मध्य प्रदेश में। तो चलिए भैया, कला और संस्कृति की अगर बात करें तो क्या-क्या अंग है मध्य प्रदेश में कला और संस्कृति के। तो सबसे पहले अगर बात करें लोक गायन, लोक नृत्य, लोक नाट्य, ये तीनों अलग-अलग चीजें हैं, हम सब पे बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं, बिल्कुल धैर्य रखना है। लोक चित्रकला, पर्व हो गए, उत्सव हो गए, मेले हो गए, शिल्पकला हो गई, ये सारी की सारी चीजों पे एक एक करके हम डिस्कस यहाँ पर करने वाले हैं, जो कि संस्कृति के अंग हैं मध्य प्रदेश के। और बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से बन जाते हैं। थोड़ा सा लंबा जरूर ये वीडियो हो जाएगा, लेकिन भाई आपको पूरा देखना है ताकि क्या हो, इसमें आपको एक एक क्वेश्चन और आपके जो कॉन्सेप्ट है वो क्रिस्टल क्लियर हो जाए। चलिए मध्य प्रदेश के लोकगीतों से शुरुआत करेंगे। मध्य प्रदेश के लोकगीत, तो लोकगीत होता क्या है भैया? लोकगीत मतलब लोगों के द्वारा गाए जाने वाला, किसी एक व्यक्ति के द्वारा नहीं, सारे लोगों के समूह के द्वारा ये गाए जाते गीत है। हर एक व्यक्ति वहां का गाता है, इनको लोकगीत कहते हैं। यानी लोकगीत लोक के गीत हैं जिन्हें कोई एक व्यक्ति नहीं बल्कि पूरा समाज क्या है अपना लेता है, उसको लोकगीत कहा जाता है। सामान्यतः लोक में प्रचलित, लोगों द्वारा रचित, लोक मतलब लोगों की बात चल रही है और लोगों के लिए लिखे गए इन गीतों को लोकगीत कहा जाता है। ठीक है, सिंपल सी डेफिनेशन है। पारंपरिक संगीत जो होते हैं ना, उसकी एक विशेष क्षेत्रीयता के प्रभाव को यह लोकगीत दर्शाता है और पीढ़ीगत, पीढ़ी दर पीढ़ी, सांस्कृतिक धरोहर के रूप में एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को ये गीत जो है सौंपे चले जाते हैं, सौंपे जाते हैं, तो वो क्षेत्र जो है लोकगीतों में मशहूर हो जाता है। मध्य प्रदेश के प्रमुख लोकगीत या लोक गायन, दोनों चीजें हैं, एक ही चीज है। कौन कौन से हैं तो भैया अलग अलग हमें पता है, मध्य प्रदेश सांस्कृतिक रूप से विभक्त है अलग अलग क्षेत्रों में, जैसे मालवा क्षेत्र हो गया, निमाड़ क्षेत्र हो गया, बुंदेलखंड हो गया, बघेलखंड हो गया। ये चार रूप से बहुत ज्यादा ये बटा हुआ है मध्य प्रदेश इन चार क्षेत्रों में अलग अलग संस्कृति के तौर पर। तो मालवा क्षेत्र के अंदर जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो भरतरी गायन है, और ये क्वेश्चन कई बार पूछा भी गया है। तो मालवा के कौन कौन से लोकगीत है? भरतरी गायन, संजा गीत ये शाम के समय गाने वाला, हीड़ गायन ये पूछा जा चुका है कई बार, बरसाती वार्ता, निर्गुड़ी गायन, तो निर्गुड़ी गायन के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्या है, लोकगीत है कहाँ के, मालवा क्षेत्र के, और सीधे क्वेश्चन यहां से बनते हैं। इसके अलावा निमाड़ क्षेत्र में कलगी तुर्रा बहुत ही फेमस है भैया, इसके अंतर्गत क्या होता है अभी हम डिस्कस करेंगे। संत सिंगाजी गायन, ठीक है, मसाणिया, मशानिया या इसको कयाखो भी कहा जाता है, नागपंथी गायन होता है, गरबा गरबी होता है और भैया गबलन होता है। ये सभी के सभी क्या है, निमाड़ क्षेत्र के प्रमुख लोक गीत या लोक गायन है। बुंदेलखंड क्षेत्र में बहुत ही फेमस है आला गायन, आला कांड चलता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। बम्बुलिया या भोला भी इसको कहा जाता है, अंगला जो हम बात कर रहे हैं, जगदेवा का पुबारा, बरायटा गायन, ये कई बार पूछा जा चुका है, मध्य प्रदेश पीएससी में पूछा जा चुका है। देवारी, देवरी गायन, दिवारी गायन बोलते हैं जनरली, दिवारी, दिवाली के बाद गाने वाला, ठीक है। हरदौल की मनौती, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो कई बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। तो ये प्रमुख बुंदेलखंड क्षेत्र के गायन है। अब भैया बघेलखंड में बसदेवा, बिरहा, विदेशिया, ठीक है, तो बा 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 बघेलखंड में है ना, बसदेवा, बिरहा, विदेशिया, विदेशिया बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारा कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम्स पे, हम सब पे एक एक करके डिस्कस करेंगे। मालवा क्षेत्र से स्टार्ट करेंगे, है ना, सारे पहले मालवा क्षेत्र के, फिर एक एक करके निमाड़, बुंदेलखंड, बघेलखंड। तो मालवा क्षेत्र में सबसे प्रमुख है भरतरी गायन, जो कई बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, इसको भूलना नहीं है। भरतरी का नाम तो आपने सुना ही होगा, ऋषि भरतरी, जी हाँ, ठीक है। तो भरतरी गायन मालवा में गाया जाने वाला गीत है, ये सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जा चुका है। मालवा क्षेत्र में प्रातःकाल सुबह के समय नाथ संप्रदाय के लोग, नाथ संप्रदाय जो है वो किसको मानते हैं?
वो शिव जी को मानते हैं, है ना। तो नाथ संप्रदाय के लोग एकल, अकेले या सामूहिक रूप से चिंकारा, चिंकारा क्या है? सारंगी या चिंकारा अलग पशु भी होता है ना, जानवर, वो नहीं, चिंकारा है एक सारंगी टाइप का या एक तार वाला वो होता है जिसको बजाय डिंग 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 रू रू की आवाज आती है इसमें, ठीक है। भरतरी कथा का गायन करते हैं इस चिंकारा के साथ, ठीक है। भरतरी गायन की परंपरागत लोक शैली छत्तीसगढ़ में भी प्रचलित है, ये एक्स्ट्रा चीज है। भरतरी गायन की प्रख्यात गायिका सूरजबाई खांडे, याद रखिएगा सूरजबाई खांडे ये छत्तीसगढ़ की हैं, याद रखिएगा। मार्च 2018 में इनका निधन हो चुका है, तो ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है मध्य प्रदेश पीएससी में, ठीक है। भरतरी गायन जो है चिंकारा जो वाद्य यंत्र रहता है जिसके माध्यम से इसको गाया जाता है, बजाया जाता है, प्राचीनतम और पारंपरिक वाद्य यंत्र है जो नारियल की नट्टी से बांस और घोड़े के बालों से निर्मित होता है। क्या भैया? चिंकारा। ये पूछा गया क्वेश्चन है कि चिंकारा कैसे बनता है, तो भैया नारियल की नट्टी, बांस और घोड़े की बालों से इसको बनाया जाता है। चिंकारा को बालों से बने धनुष से बजाया जाता है, बालों से बजा बना धनुष होता है उससे ऐसा बजाया जाता है, ठीक है, जिससे रूरू रूरू मधुर ध्वनि निकलती है। और भरतरी गीत की विषय वस्तु क्या है? भरतरी गीत में क्या गाते हैं? तो भैया दोहे ही गाते हैं, अलग अलग अच्छाई वाले, जैसे कबीर के दोहे हो गए, मीराबाई के दोहे हो गए, भरतरी के हो गए, इन संतों द्वारा जो रचित भजन है, दोहे हैं, उनको ही गाया जाता है चिंकारा के साथ, जिन्हें भरतरी गायन कहा जाता है। प्रातःकाल नाथ संप्रदाय एकल और सामूहिक रूप से इसको गाया जाता है चिंकारा वाद्य यंत्र के माध्यम से, याद रखिएगा। सीधा सीधा क्वेश्चन यहाँ पर भरतरी गायन के पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है संजा गायन। क्या भैया संजा गायन? यह गीत जो है पितृपक्ष के दौरान, पितृपक्ष चल रहे थे ना अभी बीच में कुछ समय पहले तक, तो पितृपक्ष के दौरान संध्या काल में यानी शाम के समय जब संध्या करी जाती है तो संध्या पर्व के अवसर पर गाया जाता है। और इसमें गोबर और फूल पत्तियों से संजा की सुंदर आकृति बनाई जाती है और शाम को उसकी पूजा आरती करने के साथ ही ये संजा गीत गाया जाता है। संजा गीत मूलतः कहाँ है? मालवा की अविवाहित लड़कियों के द्वारा गाया जाता है, ठीक है। इसमें किसी प्रकार का वाद्य यंत्र नहीं होता है, ये बिना वाद्य यंत्र के गाया जाने वाला लोकगीत होता है। सोलहवें दिन अविवाहित लड़कियां अपनी सहेली सेजा को ससम्मान गीत गाते हुए विदा कर देती हैं, ठीक है। तो ये संजा गायन है, इंपॉर्टेंट है। हीड़ गायन, हीड़ गायन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मालवा क्षेत्र का ही ये गान लोकगीत है जो श्रावण के महीने में गाया जाता है। कब गाया जाता है? श्रावण के महीने में। हीड़ गायन होली, दिवाली, जन्माष्टमी, नवरात्रि और गोवर्धन पूजा, इन सभी अवसरों पर भी गाया जाने वाला लोकगीत है। हीड़ गायन मूलतः अहीरों के अपवाद परक लोक आख्यान, कृषि संस्कृति और ग्यारस माता की कथा, इन सब का इसमें वर्णन किया जाता है हीड़ गायन में। श्रावण मास में अहीर जन हीड़ गायन की प्रतियोगिता भी करते हैं, याद रखिएगा। कहाँ है? मालवा क्षेत्र का। बरसाती वार्ता, क्या भैया बरसाती वार्ता? ये भी मालवा में गाया जाने वाला एक लोकगीत है जो कि कब जाता है?
वर्षा ऋतु का गीत है, है ना, वर्षा ऋतु का गीत है जो बरसात के समय में गाया जाता है, इसे बरसाती वार्ता कहा जाता है। इसकी शैली कैसी है? चंपू काव्य की तरह है। चंपू किसको कहते हैं? जब गद्य और पद्य दोनों मिश्रित हो जाते हैं उसको चंपू शैली कहा जाता है। तो जिसमें मालवी गद्य और पद्य दोनों का चरम उत्कर्ष देखा जाता है। मालवा के गांव में घरों में बैठकर बरसाती वार्ता रात रात भर गाया जाता है, कहा जाता है, गाया जाता है। इसमें ऋतुओं के गीत हो गए, ऋतु कथाएं, बारहमासी गीत, ये सामूहिक रूप से गायन इसमें बरसाती वार्ता में होता है। निर्गुणी गायन, निर्गुणी गायन एक सगुण भक्ति धारा, एक निर्गुण भक्ति धारा। तो निर्गुणी भक्ति धारा जो है उसके जो गीत है वो निर्गुणी गायन कहलाता है। निर्गुणी भजनों में कबीर के अध्यात्म की छाप होती है, जिसमें नश्वर शरीर और अमर आत्मा, परमात्मा संबंधी तत्वों की सरल प्रतीकों में क्या है, विवेचना करी जाती है। मालवा की निर्गुणी गायन बहुत पुरानी लोकगीत की शैली है, याद रखिएगा। निर्गुणी गायन को नारदीय गायन भी कहा जाता है। नारद जी नहीं रहते हैं, वो लिए रहते हैं और गाते रहते हैं। कई बार आपने जो धार्मिक कथानक होते हैं या धार्मिक जो प्रोग्राम्स चलते हैं उसमें नारद जी रहते हैं, वो गाते गाते जाते हैं, फिर मैसेज देने पहुंचते हैं, तो उससे पहले गाते रहते हैं। तो वैसे ही है निर्गुणी गायन इकतारा और मजीरे के स्वरों के साथ गाया जाता है। मजीरा वो होता है डिंग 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 और एक तारा वो, ठीक है। निर्गुणी गायन के क्षेत्र में भी प्रहलाद सिंह टिपड़िया ये बहुत बड़े प्रसिद्ध लोकगीत गायक हैं जो कि निर्गुणी गायन गाते हैं। कौन? प्रहलाद सिंह टिपड़िया, टिप्पणियां जिनको कहा जाता है, ठीक है। अब चलिए मालवा के बाद बात करते हैं निमाड़ की। निमाड़ के लोकगीत या लोक गायनों में सबसे पहले और बहुत इंपॉर्टेंट है कलगी तुर्रा गायन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फेमस है, बहुत सारे एग्जाम्स में इंक्लूडिंग MPPSC पूछा जा चुका है, ठीक है। सो इसको भूलना नहीं है। निर्गुणी गायन, कलगी तुर्रा, कलगी तुर्रा जो है दो अखाड़े होते हैं, <clears throat> दो दो पक्ष हो जाते हैं, है ना, वाद विवाद टाइप का जो चलता है ना वैसे ही। तो दो अखाड़े होते हैं जिनके मध्य में शाब्दिक वाद विवाद होता है। क्या होता है? शब्दों का वाद विवाद होता है। और एक कलगी दर जो है वो शक्ति और तुर्रा दल जो है वो शिव जी, इन दोनों का प्रतीक होता है। और इन दोनों को बड़ा बताने के लिए वाद विवाद चलता है। कोई पार्वती जी यानी शक्ति की बात करते हैं, एक दल कलगी, और तुर्रा जो है वो क्या है, शिव जी का बखान करते हैं। दोनों में कौन बड़ा है, कौन बड़ा, उस पर वाद विवाद चलता है गीत के माध्यम से, ठीक है। सो कलगी तुर्रा इसको कहा जाता है। कलगी तुर्रा निमाड़ में गाई जाने वाली एक प्रतिस्पर्धात्मक लोक गायन शैली है। क्या है? प्रतिस्पर्धात्मक, प्रतिस्पर्धा होती, कंपटीशन वाली ये लोक गायन शैली है। और ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। चंग की थाप पर रात रात भर कलगी तुर्रा गायन गाया जाता है। चंग क्या है? लकड़ी और तारों से निर्मित एक वाद्य यंत्र होता है चंग, ठीक है। वो चंकारा था, ये चंग है, ठीक है। गरबा, गरबा तो आप सभी को पता है, कोई इसमें समस्या है ही नहीं। गरबा स्त्री परक लोक गायन है और गरबा निमाड़ में नवरात्रि में गरबे की स्थापना के साथ महिलाएं गरबा गीत गाती हैं और इसमें गायन के साथ साथ नृत्य भी किया जाता है। गरबा हो गया। गरबी, गरबी गीत क्या है? ये निमाणी लोक गायन का एक मुख्य अंग है। गरबी गीत भक्ति, श्रृंगार और हास्य परक, ये तीनों प्रकार के होते हैं। गरबी प्राय पुरुष परक लोक गायन होते हैं। इसमें झांझ और मृदंग के साथ इसको गाया जाता है गरबी गीत। भैया ये प्रमुख है संत सिंगाजी गायन। हालांकि संत सिंगाजी बहुत बड़े निमाड़ क्षेत्र के क्या थे भैया, गुरुजी थे, जिनने निर्गुण शाखा मतलब वो भगवान की भक्ति करते रहते थे, तो उनका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। उन्हीं के गायनों को कंटिन्यूएशन अभी तक मिल रहा है, जिसको संत सिंगाजी गायन के रूप में यहाँ पर लोक गायन शैली प्रचलित है। पंद्रहवीं सदी में ये संत सिंगाजी जो है निर्गुण संत और कवि हुआ करते थे उस निमाड़ क्षेत्र में, ठीक है। उनके द्वारा जो प्रचलित निर्गुण पद हैं उनको आज भी भजन के रूप में गाया जाता है और इन भजनों को मृदंग और झांझ के साथ गाया जाता है। यह पद किसी भी सामाजिक अवसर पर, चाहे वो खेती हो, गृहस्थी हो, इन संबंधी लोक प्रतीकों के रूप में, भजन के रूप में इसका गायन किया जाता है। संत सिंगाजी गायन। गबलन गीत क्या है भैया? गबलन गीत ये भी निमाड़ में गाए जाते हैं। मूलतः कृष्ण लीला पे ये गीत हैं सारे के सारे गबलन गीत। और गबलन गीतों का मुख्य उपयोग जो है रासलीला जब होती है ना, है ना, रासलीला मतलब जो कृष्ण जी की लीला को रासलीला कहा जाता है। सो रासलीला में ये गबलन गीत जनरली ज्यादा यहाँ पर चलते हैं। कहां पर? निमाड़ क्षेत्र। नागपंथी गायन, नागपंथी गायन जैसे भरतरी गायन था ना, वैसे नागपंथी गायन है, निमाड़ अंचल के क्षेत्रों में प्रचलित है। सुबह के समय जो जोगी महिलाएं हैं ये गाती हैं ये गीत, घर घर में यहाँ पर नेग लेने चली जाती हैं गाते हुए, ठीक है। इस गायन की विषय वस्तु कबीर के पद भरतरी गायन से संबंधित जो है ना, वैसा ही मालवा में जिसको भरतरी गायन कहते हैं, यहाँ पर वो क्या हो जाएगा आपका नागपंथी गायन हो जाएगा। इसकी गायन शैली हाथों में रेकड़ी बजाते हुए इनको गाया जाता है। मसान्या या कयाखो गीत भी इसको कहा जाता है। मसान्या ये भी निमाड़ अंचल क्षेत्र में गाया जाने वाला लोकगीत है। और मसान्या गीतों में आत्मा को दुल्हन बोला है, आत्मा दुल्हन है और शरीर को दूल्हा बनाया गया है, बोला गया है, मतलब उपमा दी गई है। उपमा अलंकार आपने जानते होंगे हिंदी में, तो दुल्हन और दूल्हे की उपमा आत्मा और शरीर को दी गई है। और इसमें क्या होता है, मृत्यु के अवसर पर ये गीत गाए जाते हैं। मशान्या गीत पुरुष परक लोकगीत होते हैं। निमाड़ में मृत्यु गीतों को मशान्या या कयाखोज गीत कहते हैं, तो कयाखो इनको कहा जाता है। मृत्यु के समय गाए जाने वाला ये लोकगीत है। आत्मा की अमरता और शरीर की नश्वरता से संबंधित ये गीत पर गाए जाते हैं। निर्गुणिया गायन, निर्गुणिया गायन भी निमाड़ क्षेत्र में गाया जाता है। कबीर, तुलसीदास जी हो गए, मीरा जी हो गई, रैदास हो गए, इन सभी के भजन जो काफी लोकप्रिय हैं और निर्गुण भक्ति शाखा के हैं। निमाड़ी लोग में निगुण, निर्गुण और सगुण दोनों भक्ति धाराओं के कवियों की छाप यहाँ पर दोनों की लगाकर ये रचना की जाती है और गाए जाते हैं, ठीक है। निर्गुणिया गायन को नारदीय भजन भी यहाँ पर कहा जाता है। तो ये बात हो गई मालवा और निमाड़ दोनों अंचलों की बात कर ली। अब बारी है किसकी, तीसरे अंचल की, बुंदेलखंड की। बुंदेलखंड की कौन कौन से लोकगीत हैं, बहुत ही फेमस फेमस जो गीत है।
बम्बुलिया, बम्बुलिया इनको भोला गायन भी कहा जाता है। ये बहुत प्रचलित लोकगीत परंपरा है कहाँ की, बुंदेलखंड की। इसमें लमटेरा गायन भी इसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लमटेरा गायन, लमटेरा लटेरा भी बोल देते हैं। कई बार ये बिना वाद्य यंत्र के जनरली गाए जाते हैं, कई बार वाद्य यंत्र में भी हो जाता है। सावन मास में शिवरात्रि, बसंत पंचमी और मकर संक्रांति, ये ऐसे उत्सव है जब क्या है, भोलेनाथ को गाया जाता है। ठीक है, सो यही भोला गायन है। इसमें शिव पार्वती जो है इनकी भक्ति से संबंधित भजन गाए जाते हैं। शिव जी पार्वती जी की भक्ति से संबंधित सारे भजन यहाँ पर मिलते हैं। या स्त्री पुरुष के बीच में प्रश्नोत्तर शैली में गाया जाने वाला गीत शैली है ये लोकगीत शैली। नेक्स्ट है आला गायन, जो बहुत फेमस है भाई, पूरे बुंदेलखंड अंचल में फेमस है, एमपी तो छोड़ो उत्तर प्रदेश में तक ये बहुत ज्यादा प्रचलित है। तो आला गायन बुंदेलखंड क्षेत्र में गाया जाने वाला वीर रस प्रधान काव्य है। क्या है भैया? वीर रस। इसमें आला उदल को शक्तिशाली बताया गया है, उनमें उनके बारे में ये पूरा का पूरा गायन है। ठीक है, सो इसकी विषय वस्तु जगनिक जो है ये भैया दरबारी कवि रहे हैं। किसके? आ, आपने महोबा सुना होगा, महोबा में भैया चंदेल राजवंश चलता था। तो चंदेल राजवंश में आ, जो आखिरी राजा रहे परमर्दी देव, उनके ये जगनिक जो है कवि थे, दरबारी कवि, उन्होंने लिखा हुआ है परमाल देव रासो। उसके अंतर्गत एक आला खंड है, एक अलग खंड है जिसमें आला उदल के शक्ति का बताया गया है, इन्होंने प्रचार प्रसार किया। तो उस आला खंड को ज्यादा माना जाता है, परमल देव परमर्दी देव रासो जो है वो कम है। आला खंड में वर्णित आला उदल द्वारा जो लड़ी गई बावन लड़ाइयां थी उनका पूरा विस्तार से वर्णन इस आला खंड में है जगनिक के द्वारा, और उसी को गाया जाता है जिसको आला खंड कहा जाता है आला गायन के रूप में। यहाँ ढोलक और नगाड़ों पर यह आला गायन होता है। आला की रचना लोक कवि जगनिक ने एक हजार साल पहले करी थी, जब पृथ्वीराज चौहान थे उन्हीं के समय पृथ्वीराज चौहान से भी लड़ाई करी थी आला उदल ने। ठीक है, और बुंदेली भाषा में गाए जाने वाली ये गायन शैली है। <clears throat> आला गायन जो जनरली है वर्षा ऋतु के समय में गाया जाता है। ठीक है, अलहैत गाते हैं इसको। ठीक है, आलाखंड संसार की सबसे लंबी गाथाओं में से एक मानी जाती है आलाखंड। ठीक है भाई, नेक्स्ट है बेराइटा गायन। क्या है भैया बेराइटा गायन? बेराइटा गायन ये प्राय जो है धार्मिक त्योहारों पर रात्रि के समय गाया जाता है बेराइटा गायन। बेराइटा गायन शैली में केंद्रीय रूप में एक व्यक्ति यहाँ पर गाना गाता है और सहयोगी गायक क्या करते हैं, कथा को आगे बढ़ाने के लिए हुंकारा देते हैं। ठीक है, साथ ही साथ यह जो कथा है ये गायन शैली है कथा की, और भाई इसमें महाभारत, रामायण, लोकनायक इन सभी के गायन किए जाते हैं। नेक्स्ट है जगदेव का पुबारा। क्या भैया? जगदेव का पुबारा ये भजन शैली में गाया जाने वाला लोक गायन है। बुंदेलखंड में चैत्र का महीना है, कुंवार का महीना है, इसमें ये गाया जाता है और इसमें देवी गीतों को लद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लद कहा जाता है। ये कई बार पूछा गया है क्वेश्चन, देवी गीतों को लद कहा जाता है। देवारी गायन, ये देवारी की जगह इसको दिवारी गायन भी कहा जाता है, दिवारी गायन है ना, दिवाली के अवसर पर।
ठीक है। और ये गायन दोहों पर केंद्रित होते हैं। दिवारी के दोहों के विषय में कृष्ण राधा प्रेम प्रसंग, भक्ति, वीर रस इस पर आधारित होते हैं। अहीर, बरेदी, गवली ये सारी जातियां जो है दिवारी गायन और नृत्य की परंपरा इनमें ज्यादा प्रचलित है। दीपावली के अवसर पर ग्वाल बाल सिर पर मोर पंख धारण करके घर घर दिवारी गायन करते हैं। दोहा गाकर ढोलक, नगड़िया, बांसुरी आदि की धुन पर नृत्य भी करते हैं। सो बहुत ही फेमस है, प्रचलित है दिवारी गायन यहाँ पर। इसके अलावा फाग गायन, फाग गायन बेसिकली होली पर गाने वाला ये लोकगीत है। फाग गायन होली के अवसर पर गाया जाता है और होली जलने के बाद रंग पंचमी तक फाग गायन होता है। ठाकुर फाग में स्त्रियां क्या है, जराई का खेल खेलती हैं और जराई का आकार अंग्रेजी के एच के अक्षर के समान यहां पर होता है। बुंदेलखंड में ठाकुर फाग, ईसरी फाग, राई फाग ये सारे गाने गाए जाते हैं। याद रखिएगा फाग के अलग-अलग यहां पर शैलियां हैं। फिर भैया बात आती है बुंदेलखंड के बाद बघेलखंड क्षेत्र की। तो बघेलखंड क्षेत्र में तीन बाबा वा वाले हैं। बसदेवा गायन से हम स्टार्ट करेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बसदेवा गायन, ठीक है। तो बसदेवा बघेलखंड का पारंपरिक गायन है जो हर बोले जाति के द्वारा, बुंदेले हर बोलों के मुख हमने सुनी कहानी थी, है ना। तो हर बोले जो जाति है उनके द्वारा ये गाया जाता है और इसकी गायन शैली में श्रवण कुमार की जो गाथा है वो भैया श्रवण कुमार अपने माता पिताजी को क्या कर रहे थे, चारों धाम की यात्रा करा रहे थे, है ना, और बड़ी कंधे पर ले जाके डोली में, तो वो रामायण के अलग अलग प्रसंग, कर्ण की पूरी की पूरी गाथा जो है, इन कथाओं और गाथाओं का गायन इस बसदेवा गायन में प्रमुख रूप से होता है। इसमें सिर पर कृष्ण की मूर्ति और पीला वस्त्र धारण करके हाथ में सारंगी लिए इस गीत का गायन या लोकगीत का गायन किया जाता है। विदेशिया गायन, विदेशिया गायन बहुत इंपॉर्टेंट है। गडरिया, तेली, कोटवार, ये सारी की सारी जो जातियां हैं बघेलखंड क्षेत्र की, इनके लोग इसको विदेशिया गायन जनरली गाते हैं। यह गीत जंगल और सुनसान जगहों पर गाए जाते हैं। डर लगता है ना तो कई बार इसमें अपन ज्यादा गाना गा लेते हैं, लेकिन नहीं, इसमें नायक और नायिका के विरह की गाथाएं हैं और उनके मिलने की इच्छा को प्रेम के रूप में यह गीत होता है। प्रेम गीत है बेसिकली, ठीक है। बिरहा गायन, ये प्रेम गीत है, ये बिछड़न वाला है, तो बिछड़न, बिरहा गायन। तो बिरहा गायन खेल जंगल खलिहानों, खेल नहीं है वो खेत है, ठीक है, खेत जंगल खलिहानों में काम करने वाले सवाल जवाब के रूप में ये गाया जाने वाला लोकगीत है बघेलखंड क्षेत्र का। और फाग गायन तो हर जगह चलता है, बघेलखंड में भी होली के उत्सव में, फाग के उत्सव में नगाड़ों पर यह गीत गाया जाता है। इसमें पुरुषों की मुख्य भागीदारी होती है फाग गायन में। तो भैया ये तो हो गए चारों के चारों अंचलों के, चाहे वो मालवा हो, निमाड़ हो, बुंदेलखंड, बघेलखंड, इन सभी अंचलों के प्रमुख लोकगीत और लोक गायन हमने डिस्कस कर लिए। अब बारी आती है किसकी, लोक नृत्यों की। <clears throat> कौन कौन से लोक नृत्य हैं जो मध्य प्रदेश में प्रमुखता होते हैं, लोक नृत्य किए जाते हैं। तो भैया आगे बात कर ले प्रमुख लोक नृत्यों की, तो फिर वही अंचलों के हिसाब से चलेंगे। सबसे पहले मालवा के लोक नृत्यों की हम बात करें, सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट है मटकी नृत्य। मटकी नृत्य जो है मालवा का बहुत ही फेमस लोक नृत्य है। मटकी नाच अब अलग-अलग अवसरों पर महिलाओं के द्वारा किए जाने वाला ये लोक नृत्य है। प्रारंभ में एक महिला नृत्य करती है जिसे झेला कहा जाता है। क्या कहा जाता है? झेला कहा जाता है, जिसमें अपने पारंपरिक मालवी कपड़े पहने और चेहरे पर घूंघट ओढ़े, पूरा घूंघट ओढ़े वो डांस होता है, घूंघट लगा के ये डांस किया जाता है। बाद में फिर और महिलाएं इसमें शामिल हो जाती हैं। महिलाएं ढोल की ताल पर नृत्य करती हैं और मटकी के नाम से, ढोल को मटकी बोल देते हैं, तो मटकी नाम से इसको प्रसिद्धि मिल चुकी है। मटकी डांस इसको कहा जाता है। रजवाड़ी डांस, भैया ये तो राजे रजवाड़ों वाला रजवाड़ी डांस है। जी हाँ, मालवा में ये महिला प्रधान नृत्य है। रजवाड़ी नृत्य साड़ी के पल्लू को पकड़कर किया जाने वाला ये लोक नृत्य है जो मालवा क्षेत्र में बहुत ज्यादा विख्यात है। नेक्स्ट निमाड़ क्षेत्र के लोक नृत्यों की बात करें तो भैया गणगौर की पूजा होती है। गणगौर उस समय पे नृत्य किया जाता है। पार्वती का प्रतीक है गणगौर देवी की मूर्ति, तो इसकी स्थापना करी जाती है और गांव के एक घर में सभी महिला पुरुष जो है रनुबाई और धनियर सूर्यदेव के रथों का सिर पर रखकर क्या करते हैं, डांस करते हैं, नाचते हैं और ढोल और थाली की थाप पर यह नृत्य किया जाता है। गणगौर निमाड़ का धार्मिक लोक नृत्य है जो चैत मास में गणगौर के पर्व के अवसर पर किया जाता है। कितने दिनों तक? नौ दिनों तक किया जाने वाला ये नृत्य है। काठी नृत्य, ये कई बार पूछा जाता है, काठी है ना। सो नृत्य देव प्रबोधिनी ग्यारस जो है एकादशी, उससे आरंभ होकर महाशिवरात्रि के समय तक ये काठी नृत्य होता है। नृत्य के साथ साथ इसमें गायन होता है। हरिश्चंद्र वीड़वो बाल और सूर्यालो महाजन, ये लंबी लंबी कथाएं जो हैं इसमें करी जाती हैं। काठी नृत्य को चार भगत और दो नृतक, इनकी टोली से मिलकर ये डांस होता है, नृत्य होता है। काठी नृतकों की वेशभूषा जो होती है उसको बाना कहा जाता है। क्या है? ताना बाना, ताना बाना, तो बाना है ये, ठीक है भाई। काठी नृत्य पार्वती जी की तपस्या से संबंधित मातृ पूजक नृत्य है और इसमें वाद्य यंत्र जो है वो ढोलक नहीं ढाक होता है। क्या होता है? ढाक होता है। याद रखिएगा, ये सीधे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है मांडल्या। मांडल्या नृत्य है, ये भी भैया निमाड़ में बहुत ही ज्यादा फेमस है। इसमें ढोल और कांसे की थाली में स्वर स्वरूप इसमें बजाया जाता है और नृत्य महिलाओं के द्वारा किया जाता है। फेफारिया नृत्य, क्या भैया फेफारिया नृत्य है, ये निमाड़ का पारंपरिक नृत्य है जिसमें स्त्री पुरुष जोड़ी बनाकर क्या है गोल घेरे में नाचते हैं। और फेफरिया एक प्रकार की पुंगी है, पुंगी, जिसकी आवाज सहनाई से मिलती जुलती होती है और नृत्य मुख्यतः विवाह के अवसर पर किया जाता है। इसमें नृत्य फिफारिया वाद्य यंत्र पाया जाता है। तो फिफारिया मतलब वही पुंगी बजा के सारा ये डांस होता है। निमाड़ क्षेत्र का पारंपरिक नृत्य है। फिर भैया बात आती है अब बुंदेलखंड क्षेत्र की, तो बुंदेलखंड क्षेत्र में कानड़ा नृत्य फेमस है। कानड़ा जो है ये धोबी समाज के द्वारा जन्म, विवाह आदि जो शुभ उपलक्ष्य होते हैं, शुभ अवसर होते हैं, उस पर किया जाता है। भक्ति पर आधारित इसमें गायन होता है, जिसमें राम कृष्ण शिव जी की लीलाओं का बखान होता है। और भैया प्रमुख वाद्य यंत्र में सारंगी, लोटा, ढोलक, मृदंग ये प्रमुख रूप से इसमें बजाए जाते हैं। और इसके प्रारंभ में गुरु वंदना भी करी जाती है। पहले गुरु को प्रणाम किया जाता है, वंदना शुरू, फिर ये सरस्वती जी, जानकी और भगवान जी की क्या है शुरुआत होती है गायन में। ठीक है भाई, तो डांस होता है कानड़ा डांस। नेक्स्ट है राई, जो भैया बहुत इंपॉर्टेंट है मध्य प्रदेश का, ये पूरे मध्य प्रदेश का राजकीय नृत्य है राई। ठीक है भाई, हाँ भाई साहब, राई बुंदेलखंड का प्रसिद्ध लोक नृत्य है जो बुंदेलखंड में होता है। विभिन्न अवसरों पर, चाहे हर्ष उल्लास, इतना घूम घाम के हंसी मजाक के साथ ये डांस होता है। राई की विराम स्थिति को स्वांग कहते हैं। राई स्वांग चलता है भैया, रुकने वाली स्थिति स्वांग कहलाती है। राई के केंद्र में क्या होती है, एक नर्तकी होती है जिसे बेड़नी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बेड़नी कहा जाता है। और इसे गति देने का कार्य कौन करता है? मृदंग वादक। ठीक है, तो मृदंग वादक जो है वो भैया यहां पर स्पीड के साथ नृत्य की डांस करती हैं। ठीक है भाई, तो राई जो है मध्य प्रदेश का ही पूरा राजकीय नृत्य है, याद रखिएगा। फिर भैया बधाई नृत्य, ये बहुत फेमस है बुंदेलखंड अंचल में सबसे ज्यादा। किसी भी खुश अवसर पर, जो भी खुशी की बात हो ना, बधाई तो देनी है। और बधाई यहाँ केवल बधाई हो बधाई हो करके नहीं होती, डांस करके होती है, जिसे बधाई नृत्य कहा जाता है। एकल रूप में स्त्री पुरुष दोनों के द्वारा संयुक्त रूप से यह किया जाने वाला नृत्य है। बुंदेलखंड क्षेत्र में चाहे जन्म हो, विवाह हो, मन्नत पूरी हो, कोई भी तीज त्योहार हो, कोई भी पल मिल जाए खुशी का, और डांस होता है बधाई का। और यह ढपले पर, मृदंग पे, इन सभी वाद्य यंत्रों पर किया जाने वाला बधाई नृत्य होता है। ये बुंदेलखंड क्षेत्र का प्रमुख लोक नृत्य है। सैरा नृत्य <clears throat> Bundelkhand क्षेत्र में जो गांव के लोग हैं वो सावन के माह में कजली तीज के अवसर पर ये नृत्य करते हैं। और इसमें साधारण वेशभूषा होती है जिसमें साफा, बंडी, धोती, कमीज, ये सारी चीजें। हाथ में क्या है भैया, लाल रुमाल हो गया, कमर में पट्टा, पैरों में घुंघरू और सब है ना। तो बस ये सैरा नृत्य पुरुष प्रधान नृत्य होता है जिसमें पुरुष हाथ में डंडा लेकर घेरा बनाकर कृष्ण लीलाओं संबंधी गीत गाते हुए नृत्य करते हैं। और यह नृत्य ढोलक, मजीरा आदि वाद्य यंत्रों पर किया जाता है। सैरा नृत्य है, याद रखिएगा। ठीक है भाई।
ढिमराई नृत्य, ढिमरियाई भी कहलाती है, ये याद रखिएगा, ये भी भैया ढिमराई नृत्य बहुत ज्यादा फेमस है खुशी अवसरों पर, ठीक है। इस नृत्य को क्या है, ढीमर जाति के लोग करते हैं, इसीलिए इसको ढिमरियाई नृत्य कहा जाता है। और नृतक कत्थक के समान परिचालन करता है और ढिमरियाई नृत्य की यह बहुत बड़ी विशेषता है। यह सगाई हो, संगीत हो, नवरात्रि हो, जो भी खुशी के अवसर हो, ये नृत्य इसमें किया जाता है। तो भैया खुशी में तो डांस होता ही है और बहुत सारे डांस यहाँ फेमस है। जवारा नृत्य, जवारा नृत्य जो है ये भी फेमस है, लेकिन ये भूमिका इसकी अलग है। देखो भैया बुंदेलखंड में जो भी समृद्धि के उत्सव होते हैं ना, उसमें जवारा नृत्य किया जाता है, समृद्धि वाले सारे के सारे आ, क्या बोलते हैं उत्सवों में। फिर भैया स्त्री पुरुष दोनों संयुक्त रूप से इसमें नृत्य करते हैं। सिर पर जवारे रखे जाते हैं, जब वो जवारे जो है गेहूं जो उग जाता है ना थोड़ा सा, उसको जवारे बोलते हैं। तो भैया जो स्त्री है वो अपने सिर पर गेहूं के उगे हुए जवारे रखती हैं और डांस करती हैं। तो कृषक समुदाय से यह जुड़ा हुआ नृत्य है जो फसल कटाई के समय पर जनरली किया जाता है। नौरता नृत्य, बुंदेलखंड क्षेत्र में अविवाहित लड़कियां जो है वो नौरता बनाती हैं नवरात्रि में और ये नौरता नृत्य करती हैं। नौरता नृत्य के जरिए कुंवारी लड़कियां एक अच्छे पति की मांग करती हैं, तो ये भी भैया बहुत फेमस है। कलश नृत्य होता है, ये भैया नवजाति के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा राय बद, राछ बधाया, राछ बधाया नृत्य है, ये स्त्री परक नृत्य है, विवाह के अवसरों पर कन्या पक्ष के द्वारा किया गया ये राछ बधाया नृत्य होता है। अब भैया बात कर लेते हैं बघेलखंड क्षेत्र के लोक नृत्यों की, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। बघेलखंडी राई नृत्य, बुंदेलखंडी तो फेमस है पूरे मध्य प्रदेश का राजकीय नृत्य है, लेकिन बुंदेलखंड के अलावा बघेलखंड में भी उसकी अलग हिसाब के साथ बघेलखंडी राई नृत्य हो गया है। राई नृत्य पुरुष ही स्त्री का वेश धारण कर लेता है इसमें, और बघेलखंड में भी राई नृत्य का प्रचलन है। राई नृत्य ढोलक नगड़िया पर किया जाने वाला नृत्य है जो बघेलखंड में प्रचलित हो गया है। बिरहा, बिरहा जो गायन था उसमें नृत्य होता है, अहिरियाई नृत्य इसको कहा जाता है। तो अहीर जाति में विशेष लोकप्रिय होने के कारण इसको, जैसे हमारे यहाँ ढिमरियाई है बुंदेलखंड में, वैसे ही अहिरियाई कहाँ है आपका, यहाँ बघेलखंड क्षेत्र में। यह शुभ अवसरों पर किया जाने वाला नृत्य है, जैसे सगाई हो, विवाह हो, विवाह हो, दीपावली का हो या फिर कोई उत्सव इत्यादि हो। उसमें बघेलखंड में बिरहा गायन जो है उसके साथ जो नृत्य किया जाता है उसको बिरहा नृत्य कहा जाता है। बिरहा जो नृत्य है पुरुष प्रधान नृत्य नृत्य है, जिसमें महिलाओं को सम्मिलित होने पर यह सवाल जवाब की श्रेणी में चेंज हो जाता है, ठीक है। सो अलग अलग शैलियां हैं यहाँ पे। केमाली नृत्य, यह नृत्य विवाह के अवसर पर किया जाता है। साजन सजनई नृत्य भी इसको कहा जाता है, साजन और सजनई इसमें नृत्य करते हैं। क्यामली नृत्य महिला पुरुष दोनों के सवाल जवाब की श्रेणी में होता है। नेक्स्ट है आपका कलसा नृत्य। कलश रख के ये नृत्य किया जाता है। बारात की अगवानी के समय द्वार पर स्वागत की रस्म होने के पश्चात यह नृत्य किया जाता है। नगड़िया, ढोल, सहनाई और इन सभी की धुन पर यह नृत्य होता है। और कलसा नृत्य पुरुषों और महिलाओं द्वारा सिर पर कितने सात कलश रख के, घड़े रखकर किया जाने वाला ये नृत्य होता है, जो बहुत ही फेमस। दादर नृत्य, तो दादर नृत्य क्या है भैया? इसमें पुरुष क्या करते हैं, वाद्य यंत्र बजाते हैं, गीत गायन करते हैं, महिलाएं इसमें नृत्य करती हैं, कभी-कभी पुरुषों के द्वारा भी कर लिया जाता है नृत्य। और मुख्य वाद्य यंत्र इसमें नगड़िया, ढोल, ढाप। और दादर नृत्य जो है वो जातीय गीतों की विशेषताओं के अनुरूप इसमें कोटवार, कहार, कोल, ये सारी जनजातियां हैं इसमें प्रसिद्ध हैं, जो अपनी जातियों के जो अलग-अलग गीत हैं उसके द्वारा इसको गाते रहते हैं और नृत्य इसमें किया जाता है। नेक्स्ट है केहरा नृत्य। क्या है भैया केहरा नृत्य? इसमें स्त्री और पुरुष दोनों क्या करते हैं, अलग-अलग शैली में नाचते हैं। और भैया इसे फुरहरी, फुरहरी नामक विशेष मुद्रा में स्त्रियां हाथों में हाथ देकर चक्री बनाते हुए डांस करती हैं और कहरवा ताल बांसुरी की धुन पर बजाई जाती है। और बारी-बारी, अ, जो बारी जाती है उसका केहरा नृत्य बहुत ज्यादा लोकप्रिय माना जाता है। केहरा नृत्य बारी जनजाति का जाति का ज्यादा फेमस है। तो भैया ये हो गई, हमने गायन की बात कर ली, डांस की बात। अब बारी आती है लोक नाट्य की। नाट्य होता है नाटक, है ना, तो हम लोग बोलते हैं अरे नाटक नहीं करो यार, तो वो नाटक जो है यहाँ कौन कौन से प्रचलित हैं मध्य प्रदेश में अलग अलग अंचलों में, उसकी बात कर लेते हैं। तो भैया मध्य प्रदेश के लोक नाटक में सबसे फेमस माच। माच जो है याद रखिएगा ये पूरा मध्य प्रदेश का राजकीय नाट्य है। मध्य प्रदेश सरकार ने माच को राजकीय लोक नाट्य का दर्जा प्रदान किया हुआ है। माच के प्रवर्तक जो हैं गुरु या उस्ताद कहलाते हैं, जो मेन होते हैं वो गुरु या उस्ताद कहलाते हैं। इसमें ढोलक जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है इसमें वाद्य यंत्र के रूप में। और मध्य प्रदेश में माच का प्रारंभ कहाँ है? उज्जैन से माना जाता है। माच नाट्य का प्रारंभ रात्रि में पहले पहर में स्टार्ट होता है। रात्रि का प्रथम पहर, पहर तीन घंटे का होता है, याद रखिएगा। मंच पर पात्रों के बीच में होने वाले संवाद को बोल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बोल कहा जाता है। ठीक है भाई। फिर गम्मत लोकनाट्य है। गम्मत क्या है भैया? गम्मत निमाड़ क्षेत्र में ये प्रचलित है। गम्मत लोकनाट्य लोक जीवन पर आधारित लोकनाट्य है। गम्मत नाट्य नवरात्रि, होली, गणगौर पर्व, इन सभी अवसरों पर होने वाला नाटक है। और नाट्य प्रमुख वाद्य यंत्र मृदंग और सांझ जो है होते हैं। इसमें विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में चौपालों, चौराहों, नुक्कड़ पर गणेश जी और सरस्वती जी की वंदना करने के बाद आरंभ किया जाता है गम्मत लोकनाट्य। निमाड़ क्षेत्र का प्रमुख है। ठीक है, मालवा का तो माच है।
स्वांग, स्वांग भैया बुंदेलखंड क्षेत्र में बहुत प्रचलित है। स्वांग बुंदेलखंड का पारंपरिक लोक नाट्य है, याद रखिएगा। स्वांग जो है राय के साथ होता है, तो दोनों चीजें होती हैं। इसकी विषय वस्तु सामाजिक कुरीतियां जो हैं, समसामयिक घटनाएं हैं, उनसे संबंधित यहाँ पर कटाक्ष किए जाते हैं। इसमें राय नृत्य के बीच बीच में हास्य और व्यंग के लिए ये स्वांग होता है, याद रखिएगा, ठीक है। बुंदेलखंड के प्रसिद्ध स्वांग जैसे धतूरा खान, भूरी भैंस, पंडित ठाकुर, ब्याह के स्वांग, ये सभी के सभी स्वांग जो है ये फेमस है। स्वांग बहुत ज्यादा प्रचलित है बुंदेलखंड में, याद रखिएगा। साहुर लोकनाट्य, ये बघेलखंड में प्रसिद्ध नाट्य है जो कृषक और अहीर जातियों के द्वारा दीपावली से दीपावली से अष्टमी तक किया जाता है। खम्ब स्वांग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ये कोरकू जनजाति का फेमस है खम्ब स्वांग, ठीक है। कोरकू जनजाति जो है उसमें मेघनाथ, मेघनाथ आपने सुना होगा, रावण का भाई था, मेघनाथ भाई था कि बेटा था? बेटा था, है ना। सो मेघनाथ में बड़ी विपत्ति से बचाया था किसको? कोरकू जनजातियों को मेघनाथ ने विपत्ति से बचाया था। उसी याद में कोरकू आदिवासी क्या है, यह नाटक का आयोजन करते हैं। कोरकू के गांव में एक मेघनाथ का खंबा होता है, खंबा को मेघनाथ खंब कहा जाता है, और इसके ही आसपास नवरात्रि में देवउठनी ग्यारस तक कोरकू जनजाति के लोग रात में नए नए स्वांग खेलते हैं और ये खंब स्वांग कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है कोरकू जनजाति में दिवाली से ग्यारस तक, ठीक है। ये मेघनाथ खंब के आसपास किया जाने वाला स्वांग है। <clears throat> जिंदवा लोक नाट्य, क्या भैया? जिंदवा लोक नाट्य, ये बघेलखंड में विवाह के अवसर पर महिलाओं द्वारा किया जाता है, याद रखिए। बघेलखंड में इसे बहलोल के नाम से भी जाना जाता है। पुरुषों में नाट्य देखने पर उन्हें झाड़ू और मूसलों की मार पड़ती है। पुरुष नहीं देख सकते, केवल महिला प्रधान है, महिलाएं करती हैं, महिलाएं देखती हैं, पुरुषों ने देखा तो कुटाई होती है, ठीक है। किसको? जिंदवा लोकनाट्य बघेलखंड में बहुत फेमस है। लकड़बग्घा, ये बहुत फेमस है, याद रखिएगा। ये जनजातीय नृत्य है, ठीक है, आदिवासी समुदायों के द्वारा किया जाने वाला नाट्य है लकड़बग्घा लोकनाट्य। लकड़बग्घा आदिवासी युवती और युवकों का लोकनाट्य है जो खुले मंच पर किया जाता है। यह विवाह के बाद खेला जाता है, जिसमें लड़की को लकड़बग्घा उठाकर ले जाता है। ये नाटक है कि जिसमें लड़की को लकड़बग्घा उठा के ले गया। अब लड़की क्या कर रही है? रो रही है, करुण बंधन कर रही है कि बचाओ बचाओ बचाओ। तो आगे चलकर लकड़ी लकड़बग्घा से क्या करेगी? प्रेम करने लगती है, और कुछ युवक क्या करेंगे? लकड़बग्घा को तीर मार देते हैं, और उससे क्या है, लड़की सेवा करती है। किसकी? अब तीर किसको मारा? लकड़बग्घा को, क्योंकि उससे प्यार करने लगी तो उसकी सेवा करती है लकड़बग्घा की। इस प्रकार नाट्य में पशु और मानव के परस्पर संयोग और उसका अभिनय जो है प्रस्तुत किया जाता है इस लोक नाट्य में, जिसको लकड़बग्घा लोक नाट्य कहा जाता है। बघेलखंड के आसपास ज्यादा प्रचलित है, हालांकि आज आदिवासी जनजातीय समूहों में ज्यादा प्रचलित है, और ये क्वेश्चन कई बार मध्य प्रदेश पीएससी तक पूछा जा चुका है। रास लोक नाट्य, रासलीला सुना है? वैसे तो रास लोकनाट्य हो गया। राधा जी, कृष्ण जी और गोपियों के अलग अलग प्रसंगों पर ये क्या है, लकर की लीला जो है ये बघेलखंड में प्रचलित है, ये लोकनाट्य। नौटंकी, तो नौटंकी मत करो भैया, ये नौटंकी भी एक लोकनाट्य है। बुंदेलखंड में एक लोकप्रिय लोकनाट्य के रूप में नौटंकी चलती है। सूत्रधार क्या करेंगे, नौटंकी में एक प्रमुख पात्र हुआ करता है। इससे प्रारंभ में मंगलाचरण होता है और उसके बाद सूत्रधार क्या करेगा, आएगा और भैया कहानी सुनाना चालू करेगा और उस पर आधारित क्या है, नाटक चलता रहता है, जिसे नौटंकी कहा जाता है। तो भैया ये फिर प्रमुख प्रमुख हमने लोक नाट्यों की बात कर ली, लोकगीत है ना, लोकगीत के अलावा हमने लोक नृत्य की बात कर ली, तो नृत्य, नाट्य और गीत तीनों चीजें प्रमुख रूप से हो गई। अब हम बात करेंगे लोक चित्र की, ठीक है। लोक चित्र परंपरा या लोक चित्रकला जो है मध्य प्रदेश की बहुत फेमस है, जिस पे हम बात करने वाले हैं। तो भाई वही सारे चारों अंचलों की बात करेंगे। मालवा में प्रमुख लोक चित्रकला कौन कौन सी फेमस है उस पर बात करें तो मालवा अधिकांश लोक चित्र जो है क्या है, घर की महिलाओं के द्वारा ही बनाए जाते हैं मालवा में। और मालवा लोक चित्रकला में सबसे फेमस है चित्रावण। क्या है भैया, चित्रावण। तो चित्रावण क्या है, चितेरे जाति के द्वारा बनाए जाने वाले ये चित्र हैं, है ना। और इसमें घर की दीवारों और मंदिरों की दीवारों पर क्या करे जाएंगे, बैंड बाजे, पालकी, घुड़सवार, हाथी सवार, दूल्हा दुल्हन, पार्वती, गणेश जी, शिव जी, इन सबको चित्र के माध्यम से उकेरा जाता है। कहां, दीवारों पर, जिसको क्या बोलते हैं, चित्रावण। चित्रावण है, याद रखिएगा। कौन सी जाति, चितेरे जाति के द्वारा ये चित्र उकेरे जाते हैं, ठीक है, मालवा क्षेत्र। दूसरा है मांडने, मांडना, मांडने ये वही है, ठीक है। सो दिवाली के अवसर पर, अन्य मांगलिक अवसरों पर, दिवाली के अलावा और भी मांगलिक अवसरों पर घर की दीवारों और फर्श पर क्या है, गोबर और पीली मिट्टी से क्या है, लीपापोती करके गेरू और सफेद खड़िया मिट्टी के द्वारा इसमें क्या है, मांडने बनाए जाते हैं कलात्मक रूप से, तो मांडने कहा जाता है, मालवा क्षेत्र में प्रचलित है। रंगोली तो हर जगह प्रचलित है, याद रखिएगा, ठीक है, हर जगह प्रचलित है। मालवा क्षेत्र में भी, बघेलखंड, बुंदेलखंड, निमाड़ सब में रंगोली है, पूरे भारत में रंगोली चलती है। लेकिन ठीक है, किसी विशेष अवसर पर, उत्सव पर घर की महिलाएं गुलाल और सूखे रंगों से क्या है, रंगोली बनाती हैं। संजा की आकृतियां, संजा की आकृतियां, वो संजा गायन अपन ने सुना था ना, वही संजा का गायन जो है उससे पहले संजा की आकृतियां बनाई जाती हैं, तो वही है, है ना। जो श्राद्ध पक्ष है उसमें कुंवारी कन्याएं गोबर फूल पत्ती से क्या करेंगी, घर की दीवारों पर संजा की आकृतियां बनाती हैं। संजा की आकृति मतलब चांद आ रहा है, तारे हैं और वो सारे लोग बागे घर है, वो पूरा संजा शाम का जो चित्र है वो उकेरती हैं और उसकी पूजन करती हैं। पंद्रहवें दिन जब सभी पितृ अमावस्या, जब पितृ अमावस्या होती है तो उसकी संध्या पर आकृति को किसी नदी या तालाब में विसर्जित कर देती हैं, उसी समय संध्या गायन गाया जाता है यहाँ पर।
ठीक है ना भाई। चलिए, इसके अलावा मेहंदी की आकृतियां, वो तो अपन को पता ही है कि मेहंदी का विशेष प्रचलन तो हर जगह है, महिलाओं में विशेषता है। तो यहाँ पर विशेष अवसरों के साथ साथ सामान्य स्थिति में शरीर पर मेहंदी भी क्या करी जाती है, आकृतियां बनाई जाती है मेहंदी से, तो मेहंदी कहा जाता है। गोदना, गुदना गुदवाते हैं ना आजकल हम टैटू जिसको बोलते हैं, वो गुदना कहलाता है एक्चुअली। तो गोदन की प्रथा जो है शरीर पर गुदने गुदवाने का भी मालवा क्षेत्र में प्रचलन है। केवल मालवा क्षेत्र नहीं है, संपूर्ण भारत में आजकल गुदना गुदवाए जाने लग गए हैं, जिसको हम टैटू के रूप में जानते हैं। जी हाँ, बुंदेलखंड की बात करें तो बुंदेलखंड में लोक चित्रकला में बहुत सारी फेमस है, जिसको सुरेती कहा जाता है। सुरेती जो है भैया बहुत फेमस है बुंदेलखंड क्षेत्र में। सुरेती मतलब दीवारों पर वो केरी जाने वाली चित्रकला है। बुंदेलखंड का पारंपरिक भित्ति चित्र है, मतलब चित्रकला। दीपावली के अवसर पर लक्ष्मी पूजा के समय सुरेती का रेखांकन महिलाओं के द्वारा किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है। सुरेती का जालीनुमा अंकन बुंदेली महिलाओं की कल्पनाशीलता की कलात्मकता का उदाहरण है और इस चित्र में देवी लक्ष्मी की आकृतियां उकेरी जाती हैं और भगवान विष्णु जी का आलेखन किया जाता है। सुरेती ये जो रेखांकन है गेरू से किया जाता है, याद रखिएगा। और बहुत ही फेमस चित्र पद्धति है, लोक चित्र पद्धति बुंदेलखंड की। नौरता, नौरता भी बनाया जाता है, सुरैती के जैसा ही होता है। तो नवरात्रि में कुमारी कन्याओं के द्वारा यहाँ पर यह बनाया जाने वाला व्यक्ति उदेखड़ का चित्र है, जो मिट्टी, गेरू, हल्दी, छुई इन सारी चीजों से बनाया जाता है। लड़कियां तटा संबंधी गीत यहाँ पर गाती है। नौरता, मोरते बोल दिया, मोरते विवाह वित्तीय लेखांकन है और दरवाजे के दोनों तरफ नौरते बनाए जाते हैं, ठीक है। पुत्री की आकृति प्रमुख होती है और एक जगह दूल्हा दुल्हन हल्दी से थाप लगाते हैं, ठीक है जी हाँ। गोवर्धन या गोधन चित्रकला है ये, ठीक है। गोवर्धन, गोवर्धन यानी गोबर से बनाए जाने वाले, ठीक है। सो गोवर्धन, ठीक है, तो गोबर से बनाए जाते हैं दिवाली पड़वा पर। पड़वा मतलब पहली दिन, दिवाली के अगले दिन गोवर्धन पूजा होती है, सो ये बनाए जाते हैं चित्रकला। भाई दूज के दिन गोबर से पुतलियां बनाई जाती हैं, गौ की पुतलियां मतलब गोबर की पुतली, ठीक है। चलिए बुंदेलखंड में और मोइला, मोरिला, मोरिला है ना, तो मोरेला यानी मोर के चित्रों को मोरेला बोलते हैं। मोर और मोरेला मतलब मोर मोरनी को, तो मोर और मोरेला इसको कहते हैं। इसका संबंध व्यक्ति अलंकरण से है। दीवारों को छुई मिट्टी पोंछकर उस पर क्या है, पतली गीली मिट्टी से मोरों की जोड़ी बनाई जाती है और सूखने के बाद गेरू खड़िया आदि रंग से कई रंगों में रंग दिया जाता है। रंग दे तू मोहे गेरुआ, तो यही है गेरुआ, ठीक है। और रंग मोर जो है मुरैना रंग दिए जाते हैं तो अच्छा लगता है ये। तो बुंदेलखंड हो गया, मालवा हो गया। बात करते हैं भैया बघेलखंड की लोक चित्रकला की। तो बघेली लोक चित्र जो है वो अलग से अपनी पहचान बनाए रखे हैं। यहाँ पर हल्दी, अष्ट चावल, लगभग इन सारी चीजों से प्रतिदिन चित्र उकेरे जाते हैं। भूमि दीवारों पर भूमि पर, दीवारों पर हर जगह ये चित्र होते हैं, ठीक है। कुछ कुछ लोग तो दीवारों को खोद खोद कर भी चित्र बनाते हैं जो बहुत फेमस है। कोहबर चित्र विवाह के अवसर पर बनाया जाता है और नवयुगल इसकी पूजा करते हैं। तिलंगा चित्र, क्या भैया तिलंगा, कोयले और तितली के तेल से, तितली नहीं सॉरी तिल्ली के तेल से यहाँ पर दीवारों पर तिलंगा चित्र बनाए जाते हैं। छाटी चित्र, शिशु के जन्म के छठवें दिन कोहबर की भांति इसको बनाया जाता है। कोहबर वाला जो चित्र है ना, वैसे कोहबर की भांति छाटी चित्र छठवीं के दिन बनते हैं। जनजातियों की चित्रकला का यहाँ पर विशेष महत्व है। राज की मोड़, भील, बेंगा, कोरकू, ये सारी जनजातियां जो हैं ये शरीर पर अलग अलग आकृतियां उकेर दी जाती हैं। निमाड़ी लोक चित्रकला की बात करें तो पगल्या, कांचली भरना, थापा, संजा फूली, मोरधन, जिरौती, ये सब नाम अलग है, चित्रकला वही है। जिरौती में वही सुरैती टाइप का है, मोरधन में मोर जो चल रहा था ना मोर मुरैना वाला, वही संजा फूल में वो संजा वाला है, थापा वो थापी लगाने वाली, कछली भरना, पगल्या। तो ये सभी की सभी नाम चेंज है, बाकी सारी की सारी लोक चित्रकला हमने मध्य प्रदेश के प्रमुख अंचलों की बात यहाँ पर कर ली। तो क्या क्या बात कर ली हमने भाई, एक तो हमने लोक गायन की बात करी, लोक नृत्य की बात कर ली, लोक नाट्य की बात कर ली और लोक चित्रकला की बात कर लिया, ठीक है भाई। तो ये चार मध्य प्रदेश के चारों अंचलों की हमने डिस्कस कर ली। अब बारी है प्रमुख पर्व और त्योहारों की जो मध्य प्रदेश में मनाए जाते हैं। कई बार यहां से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। बहुत बढ़िया। चलिए तो भैया पर्व और उत्सव में सभ्यता संस्कृति के विकास में पर्व और उत्सवों का महत्वपूर्ण स्थान है, वो सबको पता है, बहुत अच्छी बात है। मध्य प्रदेश में पूरे वर्ष अलग अलग सामाजिक और धार्मिक उत्सव आयोजित किए जाते हैं। इनमें से कुछ प्रमुख की बात करें तो गुड़ी पड़वा, चैत्र पुणे, गणगौर, रामनवमी, अखा तीज, आसमाई, बराबर मां, रक्षाबंधन, कुंसु पुणे, नागपंचमी, हरछठ, हरतालिका तीज, ऋषि पंचमी, जन्माष्टमी, महालक्ष्मी, शरद पूर्णिमा, विजयादशमी, धनतेरस। तो ये सारे के सारे प्रमुख पर्व त्योहार हैं जो मध्य प्रदेश में मनाए जाते हैं। भाई दूज, ये प्रमुख भाई बहन से संबंधित ये उत्सव है, त्योहार है, ठीक है। भाई दूज का त्योहार दो बार मनाया जाता है, एक तो होली के दूसरे दिन, मतलब तीसरे दिन, होली के अगले के अगले दिन, ठीक है, और दूसरा दिवाली में, ठीक है। तो <clears throat> दिवाली के बाद इस त्योहार में बहनें अपने भाइयों को क्या करती हैं, कुमकुम हल्दी चावल से तिलक लगाती हैं और भाई बहनों को लड्डू खिलाती हैं। मतलब बहनें खिलाती हैं पहले, फिर भाई खिला देते हैं, कोई बात नहीं। और भाई अपनी बहनों को उनकी रक्षा करने का वादा करते हैं। आजकल रक्षा करने का वादा करें ना करें, पैसे जरूर देने पड़ जाते हैं, ठीक है। तो ये भाई दूज का अपना भाई बहन का प्यार संबंधित बहुत ही उत्सव मनाया जाता है दो बार साल में मध्य प्रदेश में। गणगौर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट त्योहार है, ये भी दो बार मनाया जाता है गणगौर। शिवरात्रि के समय शिव पार्वती की पूजा यहाँ पर करी जाती है। महिलाओं का प्रमुख त्योहार है। पूजा के दौरान महिलाएं क्या करती हैं, नाचती हैं, बतासे बांटती हैं, प्रतिमाओं को जल में विसर्जित करती हैं और नौ दिनों तक ये मनाया जाने वाला उत्सव होता है गणगौर। अक्खा तीज, ठीक है, अक्खा मुंबई नहीं है, अक्खा तीज है। ये कुमारी लड़कियों के द्वारा मनाया जाने वाला त्योहार अप्रैल मई के माह में मनाया जाता है और कुछ स्थानों पर यह त्योहार अक्षय तृतीया के नाम से भी जाना जाता है। तो मैक्सिमम लोग अक्षय तृतीया तो जानते ही हैं, उसी समय अक्खा तीज इसको बोला जाता है, अक्षय तृतीया, ठीक है। गोवर्धन पूजा, गोवर्धन पूजा आपको पता ही है, दिवाली के दूसरे दिन जो है गोवर्धन पूजा होती है। इस त्योहार को मध्य प्रदेश और जो देशवासी हैं पूरे देश के बड़े धूमधाम से मनाते हैं। दीपावली के एक दिन बाद पांच दिन तक गोबर से गोबर की प्रतिमाएं जो हैं बनाकर पूजा की जाती है। गोवर्धन पर्वत हो गया, गौधन संबंधित बहुत सारी यहाँ पर आकृतियां बनाई जाती हैं। संजा, संजा त्योहार है कुंवारी लड़कियों का। यह त्योहार होता है अश्विन माह में सोलह दिनों तक चलता है, ठीक है। और इस त्योहार में लड़कियां प्रतिदिन दीवार पर नई नई आकृतियां बनाती हैं, शाम को एकत्र होकर गीत गाती हैं, संजा गीत जिनको कहा जाता है। और त्योहार बुंदेलखंड में प्रमुखता मनाया जाता है, जिसमें ममूलिया के नाम से भी इसको जाना जाता है। नीरजा, दशहरे के पहले नौ दिनों तक चलने वाला महिलाओं का यह उत्सव जो है इसको नीरजा कहते हैं। जनरली जो नवरात्रि वाला है वही महिलाएं इस उत्सव पर मां दुर्गा की पूजा करती हैं। घड़लिया, घड़लिया जो है नवरात्रि के नौ दिनों में यह त्योहार लड़कियों का होता है। एक समय जब लड़कियां एक छेद वाला घड़ा सिर में रखती हैं और घर घर जाकर अनाज, आटा, गेहूं, चावल जो है मांगती हैं, पैसे भी इससे इकट्ठे होते हैं। घड़लिया, घड़लिया यानी घड़े पे ये त्योहार होता है। फिर सुवारा, सुवारा जो है राक्षस की प्रतिमा दीवार पर सटे हुए चबूतरे पर इसको बैठा दिया जाता है और इसके बाद शिव पार्वती जी की प्रतिमाएं जो हैं राक्षस के सर पर रख दी जाती हैं और दीवार पर सूर्य चंद्र इत्यादि बनाए जाते हैं और लड़कियां इसकी पूजा करती हैं, याद रखिए। दशहरा, दशहरा तो आप सभी लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, सभी परिचित होंगे। मध्य प्रदेश का प्रमुख त्योहार है और इसे विजयदशमी के रूप में भी जाना जाता है। अलग अलग क्षेत्रों में क्या है भैया, रावण पर राम जी की विजय के रूप में इसको मनाया जाता है। भगोरिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। ये भील जनजाति का एक पारंपरिक उत्सव है जो कई बार एग्जाम्स में, अलग अलग एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। तो भगोरिया फाग के महीने में, फाग बोले तो भैया होली के समय में, जी हाँ, यह भीलों का सबसे प्रिय त्योहार है और इस त्योहार में आदिवासी युवक युवतियां अपने जीवन साथी का चुनाव भी करते हैं। होली, होली तो होली है, बुरा ना मानो होली है। हाँ, होली का त्योहार जानते ही हैं। घर घर जाके क्या करते हैं भैया, हम पहले लकड़ियां गोबर वगैरह मंगाते थे, गोबर नहीं कंडे मंगाते थे, है ना, ताकि हम क्या करें भाई होली का दहन करते हैं। लेकिन अब आजकल तो भैया बड़ा मुश्किल हो गया। गांव बस्ती के बीच जगह पर होली जलाई जाती थी और प्रत्येक गांव के लोग आग को अपने घर में ले जाते थे और यह आग पवित्र मानी जाती थी। और इसके बाद सभी लड़का लड़की, बुजुर्ग, माता पिता, महिलाएं, सभी लोग क्या है कलर लगा के, रंग लगा के, बुरा न मानो होली है कहते हुए खूब होली खेलते थे। आज भी खेलना है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन अब कम ही हो गए हैं त्योहार। मध्य प्रदेश की बात करें, पूरे देश भर में त्योहारों का अब उत्सव कम हो गया है।
कुंगसु, कुंगसु क्या है? बुंदेलखंड का प्रमुख त्योहार है जो कि आषाढ़ शुक्ल पूर्णिमा को मनाया जाता है। यह त्योहार घर की जीवित बहुओं के पूजन के प्रतीक के रूप में मनाया जाता है, कुंगसु, ठीक है। फिर ढोल ग्यारस, ढोल ग्यारस तो आप सभी को पता ही है। ढोल ग्यारस भगवान कृष्ण की यहाँ पूजा की जाती है। भादो शुक्ल एकादशी को यह पर्व मनाया जाता है। लारू काज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा गया क्वेश्चन है। यह त्योहार जो है आदिवासी जनजातियों के द्वारा ये मनाया जाता है। लारू काज ये प्रमुख त्योहार है, इसमें नारायण देव के सम्मान में मनाया जाता है। यह पूर्व सुअर के विवाह का प्रतीक माना जाता है पर्व, ठीक है ना। नौरता, नौरता भैया नौरता गायन भी है, नौरता नृत्य भी है, वैसे नौरता उत्सव भी है। लड़कियां सामूहिक तौर पर एक छेद वाले घड़े में सिर मतलब घड़े में एक छेद कर देती हैं, सिर पर रखकर यहाँ पर चंदा इकट्ठा करती हैं, मांगती हैं बहुत सारी और गीत गाती हैं। नौरता गायन इसको कहा जाता है। भगोरिया उत्सव हमने डिस्कस कर ही लिया। भगोरिया उत्सव मालवा क्षेत्र 20 स्थानों पर होली में 7 दिनों के लिए आयोजित होता है। भगोरिया उत्सव मध्य प्रदेश के झाबुआ अलीराजपुर में बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है, क्योंकि भील जनजाति का ये प्रमुख उत्सव है, ठीक है। और 3 चरणों में, जिसमें गुलालिया, गोल गधेड़ों और उजाड़िया, ये यहाँ से शुरुआत होती है। गुलालिया से गोल गधेड़ों में युवक युवती भाग जाते हैं और फिर उजाड़िया में खत्म हो जाता है ये त्योहार। तो ये 3 चरणों में मनाया जाता है। नवन्ना पर्व, नवन्ना पर्व जो है नई फसल जो बुंदेलखंड में आती है उस समय इसको क्या करा जाता है, नवन्ना पर्व मनाया जाता है और छोटी दिवाली भी इसको कहा जाता है। <clears throat> मड़ई, मड़ई उत्सव भैया ये जनजातीय क्षेत्रों में बहुत ज्यादा होता है। आपको बता दें तो भैया मंडला क्षेत्र हो गया, डिंडौरी क्षेत्र है, मड़ई उत्सव इसको कहा जाता है। मेला लगता है, मध्य प्रदेश के दक्षिणी आदिवासी क्षेत्रों में मनाया जाता है और दिवाली के दूसरे दिन से पूर्णिमा तक अलग अलग स्थानों पर क्या है मनाया जाता है। इसमें मोर के पंख की पूजा की जाती है। मेघनाथ उत्सव जो हमने बात करी है कोरकू, है ना, मेघनाथ स्वांग जिसको कहा जाता है, खम्ब स्वांग जिसको कहा जाता है, गोंड कोरकू समाज के दक्षिण मध्य प्रदेश में मनाया जाता है और होली के एक दिन बाद अलग अलग स्थानों पर इसकी शुरुआत होती है। झंडा मेला या उत्सव के नाम से भी इसको जाना जाता है मेघनाथ उत्सव को। खिचड़ी उत्सव, बहुत बढ़िया भैया, खिचड़ी उत्सव है। दिवाली के एक दिन बाद गणगौर जब होता है तो सामान्यतः मध्य प्रदेश के दक्षिण क्षेत्र में भारिया, गोंड और कोरकू जनजाति के लोगों के द्वारा ये खिचड़ी उत्सव मनाया जाता है। इसमें क्या किया जाता है, गाय और बैल को सजाकर खिचड़ी और बड़े-बड़े कद्दू की सब्जियां जो है इनको खिलाई जाती हैं। रतौना दक्षिण पूर्वी मध्य प्रदेश में कौन कौन सी बैगा जनजाति है, इसके द्वारा यह पर्व मनाया जाता है और इसमें मधुमक्खियों की पूजा की जाती है रतौना में। गोल गधेड़ों की हमने बात करी है। गोल गधेड़ों उत्सव जो है ये निमाड़ और मालवा क्षेत्र की भील जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। होली के समय भगोरिया उत्सव के साथ दूसरे में, है ना, तो गडोरिया के बाद गोल गधेड़ो और फिर उजाड़िया, है ना, तो भगोरिया उत्सव में इसका प्रमुखता से मनाया जाता है गोल गधेड़ो। चैत्रो।
उत्सव, चैत्रोत्सव चैत्र के समय गौड़ जनजातियों के द्वारा जबलपुर, मंडला, छिंदवाड़ा, बैतूल इन क्षेत्रों में ये उत्सव मनाया जाता है। लोकरंग समारोह, भैया लोकरंग समारोह बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। लोकरंग समारोह का आयोजन जो है वो मध्य प्रदेश के भोपाल में होता है और भैया जनवरी में ये लोकरंग समारोह स्टार्ट होता है या ये समय है जब ये कराया जाता है। चार से पांच दिनों का ये उत्सव होता है और इसमें लोक नृत्य का प्रदर्शन और बहुत सारी अलग अलग प्रदर्शनियां होती हैं लोकरंग समारोह में। ये याद रखना, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका आयोजन भोपाल में होता है। अखिल भारतीय कालिदास समारोह, कालिदास समारोह जो है इसका उत्सव का आयोजन उज्जैन में होता है और जनवरी के माह में ये सात दिवसीय उत्सव होता है, याद रखिएगा। विशेष आकर्षण यहाँ पर कविता पाठ, कहानी पढ़ना इत्यादि इस कालिदास समारोह में होता है। कालिदास पुरस्कार भी यहाँ पर वितरित किया जाता है। खजुराहो उत्सव बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ये कई बार <coughs> अलग अलग एग्जाम्स में पूछा जा चुका है मध्य प्रदेश के। खजुराहो उत्सव यानी खजुराहो में होता है जो छतरपुर जिले में है। फरवरी का पहला सप्ताह है जो है इसमें ये खजुराहो उत्सव होता है। सात दिवसीय ये उत्सव होता है जिसमें अलग अलग शैली के नृत्यों का प्रदर्शन किया जाता है और ये कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, इसको भूलना नहीं है। नेक्स्ट है भगोरिया हाट महोत्सव, बिल्कुल हम जिस पे बात कर रहे हैं, पश्चिमी निमाड़ जिसमें खरगोन और झाबुआ का क्षेत्र है, वहां पर ये आयोजित होता है। मार्च में होली के त्योहार से पहले ये भगोरिया उत्सव मनाया जाता है। ये प्रेम का त्योहार है, युवक युवतियों के यहाँ पर नए जीवन की शुरुआत होती है। कुंभ का मेला, तो कुंभ मेला आपने सुना ही होगा। कुंभ का मेला अप्रैल से मई में मनाया जाता है हर बारह सालों के बाद। कहां पर? शिप्रा के तट पर। उज्जैन में लास्ट दो हज़ार सोलह में कुंभ का मेला जो है सिंहस्थ जिसको कहा जाता है, ये मनाया जाता है। एक महीने का ये प्रोग्राम होता है, भव्य आयोजन होता है, तो बारह वर्षों में होता है, यानी कि अब जो होगा वो दो हज़ार अट्ठाईस में होने वाला है। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। चलिए मालवा उत्सव, मालवा उत्सव मालवा में मनाया जाता है मई में। मालवा में क्या क्या है, या तो वो इंदौर में या उज्जैन में मनाया जाएगा मई के महीने में, और दो दिन इंदौर में और दो दिन आ, सॉरी दो दिन उज्जैन में और पांच दिन यानी साप्ताहिक है इंदौर में पांच दिन नृत्य और संगीत समारोह इस मालवा उत्सव में किए जाते हैं। और ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, मालवा उत्सव कब होता है? मई के महीने में होता है, पांच दिन इंदौर में, दो दिन उज्जैन में। ठीक है भाई, नृत्य और संगीत यहाँ। नागा जी का मेला, तो भैया नागा जी का मेला नवंबर दिसंबर में इसका आयोजन होता है मुरैना में। कहाँ होता है? मुरैना में इसका आयोजन होता है। एक महीने से ज्यादा ये मेला लगता है। आदिवासी नृत्य प्रदर्शन यहाँ पर विशेषता होते हैं, याद रखिएगा। चैत्यागिरी बिहार महोत्सव ये है, तो चैत्यागिरी बिहार महोत्सव नवंबर के अंत में होता है सांची में। कहाँ होता है? सांची जो है याद रखिएगा रायसेन में पड़ता है। एक दिन की अवधि का ये विशेष प्रोग्राम होता है। चौदहगिरी में प्राचीन बौद्ध अवशेषों का प्रदर्शन यहाँ पर किया जाता है, जो बौद्ध अवशेष हैं उनको दिखाया जाता है, याद रखना है इसको। तानसेन संगीत महोत्सव समारोह जिसको कहते हैं दिसंबर में होता है बेहट गांव, जहां पर जन्म हुआ था तानसेन का, ग्वालियर में।
चार दिवसीय ये संगीत समारोह होता है और इसमें भारतीय शास्त्रीय गायन और संगीत प्रदर्शन किया जाता है और इसमें भैया आपका तानसेन पुरस्कार से सम्मानित भी किया जाता है। पचमढ़ी उत्सव, बिल्कुल भैया पचमढ़ी जो है, पचमढ़ी में दिसंबर के महीने में पांच छह दिनों का ये उत्सव होता है और इसमें प्रदर्शनी, सांस्कृतिक महोत्सव इत्यादि किए जाते हैं। ध्रुपद समारोह, ध्रुपद समारोह जो है भैया ये दुनिया भर के गायक आते हैं यहाँ पर आयोजन में हिस्सा लेने के लिए और भाई यह भक्ति संगीत है जो वेद इत्यादि चीजों से परिपूर्ण आपको मिल जाएगा। इसका प्रदर्शन करने के लिए द्रुपद, ध्रुपद घराने के संबंधित लोग यहाँ पर आते हैं, जो कहाँ आयोजित होता है? भोपाल में आयोजित किया जाता है, याद रखिएगा। ठीक है भाई, प्रतिवर्ष होता है। अब प्रमुख मेले और देख लें मध्य प्रदेश के और इसी के साथ अपन इसको समाप्त कर देंगे, कोई समस्या है नहीं। तो भैया मध्य प्रदेश में बहुत सारे हैं, सौ से ज्यादा मेले लगते हैं, लेकिन हम प्रमुख प्रमुख की बात करने वाले हैं जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। रामलीला का मेला, जी हाँ, रामलीला का मेला ग्वालियर जिले की भांडेर तहसील में मेला लगाया जाता है और भैया सौ से ज्यादा समय से, सौ सालों से पहले से ये जो है मेला जनवरी फरवरी के माह में लगाया जा रहा है। इसके अलावा पीर बुधान का मेला, ये शिवपुरी में सावरा क्षेत्र है, वहां पर ढाई सौ साल पुराना ये मेला है। जो मुस्लिम संत हैं भैया पीर बुधान, इनके यहाँ जो मकबरा है पीर बुधान का, वहां पर ये उर्स आयोजित किया जाता है। मेला लगता है सितंबर अक्टूबर में, याद रखिएगा, शिवपुरी के सावरा क्षेत्र में। नागा जी का मेला, जी हाँ, नागा जी जो है अकबर के समय के संत थे, इनकी स्मृति में यह मेला मुरैना जिले में पोरसा गांव में लगता है और यह एक महीने चलता है। बंदर तक यहां पर बेचे जाते हैं, सभी पालतू जानवर यहां बेचे जाते हैं। कौन सा? नागा जी का मेला। हीरिया भूमिया का मेला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हीरा भूमिया को हीरामन बाबा भी कहा जाता है, याद रखिएगा। हीरामन बाबा ग्वालियर और इसके आसपास के क्षेत्रों में बहुत प्रसिद्ध थे और यह कहा जाता है कि हीरामन बाबा के आशीर्वाद से महिलाओं का बांझपन भी दूर हो जाता है। ठीक है, तो यह भैया ऐसा कहते हैं कि कई सौ साल पुराना मेला है, अगस्त सितंबर के महीने में यह आयोजित किया जाता है। तेजा जी का मेला, क्या भैया तेता लिखा है, तेजा जी है, ठीक है। सो तेजा जी का मेला, तेजा जी बहुत ही सच्चे इंसान थे, ऐसा कहा जाता है कि उनके पास ऐसी शक्ति थी कि शरीर से सांप का जहर वो उतार देते थे। और भैया गुना जिले के भामाबड़ में सत्तर सालों से यह मेला लगता चला आ रहा है। तेजा जी की जयंती पर यह मेला आयोजित होता है। निमाड़ में भी तेजा जी का मेला लगता है। महामृत्युंजय का मेला या महामृत्युंजना का मेला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रीवा जिले का बहुत ही फेमस मेला है। महामृत्युंजय मंदिर में ये लगता है बसंत पंचमी और शिवरात्रि के समय पर। जागेश्वरी देवी का मेला या जोगेश्वरी देवी का मेला, दोनों इंपॉर्टेंट है, वही है। तो भैया हजारों सालों से ये अशोकनगर जिले की चंदेरी जो जगह है, चंदेरी का किला आपने सुना ही होगा, चंदेरी का साड़ियां सुना होगा। तो चंदेरी नामक स्थान पर यह मेला लगता आ रहा है और ऐसा माना जाता है कि चंदेरी के जो शासक थे वो जोगेश्वरी देवी के भक्त थे। जोगेश्वरी देवी का मंदिर भी है वहां पर। तो यहाँ पर किंवदंतियों के अनुसार राजा से यह कहा जाता है कि पंद्रह दिन बाद देवी स्थान पर आए और किंतु देवी का सिर्फ मस्तक ही दिखाई देना शुरू हुआ था और राजा कोढ़ ठीक हो गया और उसी दिन से उस स्थान पर मेला लगना शुरू हो गया। ऐसा है भाई साहब कि जो राजा थे वो कोढ़ से पीड़ित थे, उनको ऐसा एक सपना आता कि पंद्रह दिन बाद आए देवी जी के, आ, के दर्शन करने, तो वो पहले पहुंच जाते हैं। जब सिर बस दिख रहा था, कोढ़ तो ठीक हो गया, लेकिन फिर वो मूर्ति भी जो है वहां पर जोगेश्वरी देवी जी के उतनी ही है। ठीक है, अमरकंटक, अमरकंटक में शिवरात्रि का मेला लगता है, बिल्कुल भैया शहडोल जिले में, अब तो अनूपपुर जिले में हो गया है, याद रखिएगा। ठीक है, सो अमरकंटक नामक स्थान पर नर्मदा के उद्गम स्थल में यह मेला लगता है। अस्सी वर्षों से यह मेला शिवरात्रि के समय लगता आ रहा है। चंडी देवी जी का मेला ये सीधी जिले के धीधरा नामक गांव पर चंडी देवी जी का जो अवतार है सरस्वती जी, उनके मंदिर पर यह लगता है मार्च अप्रैल में प्रतिवर्ष। काना बाबा का मेला है, ये होशंगाबाद जिले में सोडलपुर तहसील है, वहां गांव में लगता है काना बाबा की समाधि पर प्रतिवर्ष। धमौनी उर्स, धमौनी उर्स जो है सागर में धमौनी जगह है, वहां पर बाबा मस्तान अली शाह की मजार है और उस मजार पर यह उर्स प्रतिवर्ष मई में भरता है। कालूजी महाराज का मेला ये पश्चिमी निमाड़ के पिपलिया खुर्द जगह है, एक महीने तक यह कालूजी महाराज का मेला यहाँ पर लगता है। ऐसा कहा जाता है कि दो सौ साल पहले से कालूजी महाराज अपनी शक्ति से आदमी और जानवरों की बीमारी ठीक यहाँ करते थे। शहाबुद्दीन औलिया का उर्स भैया बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मंदसौर जिले में नीमच, मतलब अब तो नीमच जिला ही हो गया, ठीक है, तो नीमच जिले में फरवरी माह में ये आयोजित किया जाता है। चार दिनों तक चलने वाला बाबा शिहाबुद्दीन औलिया का उर्स ये होता है। मठ घोघरा या माघ घोघरा का मेला भी इसको कहा जाता है। सिवनी जिले के मोरंतन ये स्थान है जहां पर शिवरात्रि से पंद्रह दिवसीय मेला यहाँ पर लगता है। प्राकृतिक झील और गुफा भी है यहाँ पर। सिंगा जी का मेला ये बहुत इंपॉर्टेंट है, महान संत थे पश्चिमी निमाड़ के, हमने बात करी ली है। पिपलिया गांव में अगस्त सितंबर में एक सप्ताह का ये मेला भरता है। बरमान का मेला नरसिंहपुर जिले में ये सुप्रसिद्ध ब्राह्मण घाट है, वहां पर मकर संक्रांति पर तेरह दिवसीय ये मेला लगता है। और प्रमुख मेलों की बात कर ले मध्य प्रदेश के तो भैया भूत मेला है जो मलाजपुर बैतूल में लगता है। गोटमार मेला बहुत फेमस है, कई बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। पांडुरना तहसील हो गई है अब तो छिंदवाड़ा में, वहां ये लगता है। तेजा जी का मेला भामाबाद गांव गुना में लगता है। गरीबनाथ का मेला अवंतीपुर में शाजापुर में लगता है। मंधाता का मेला मंधाता नदी पे है ना, खंडवा में लगता है। जल बिहारी छतरपुर मध्य प्रदेश पीएससी दो हज़ार उन्नीस पूछा जा चुका है। शारदा माँ का मेला मैहर में लगता है, सतना में, जी हाँ।
इसके अलावा त्रिवेणी मेला है जो रतलाम में लगता है, भोजपुर का मेला भोजपुर में लगता है, रायसेन में। सलकनपुर मेला सलकनपुर सीहोर में पड़ता है। सोनागिरी का मेला दतिया में लगता है। कुंडेश्वर, कुंडलेश्वर जिसको बोलते हैं, तो कुंडेश्वर का मेला टीकमगढ़ जिले में लगता है। बड़े बाबा का मेला कुंडलपुर में लगता है जो कि दमोह में स्थित है। संकुआ का मेला संकुआ दतिया में लगता है। ये प्रमुख प्रमुख मेले थे और इसी के साथ हमने मध्य प्रदेश की लोक संस्कृति और लोक कलाओं की पूर्णतः बात कर ली। कलाओं के अलावा हमने यहाँ पर प्रमुख पर्व, उत्सव, मेले, सारी चीजों को बहुत अच्छे से देख लिया है। अब कोई भी क्वेश्चन आपका इन सारे के सारे टॉपिक से छूट नहीं पाएगा, ये दावा है हमारा। बस इसको अच्छे से आपने देखा। अगर वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करना है, दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलना है और चैनल भी सब्सक्राइब करना है ताकि आपकी मध्य प्रदेश की पूरी तैयारी इसी चैनल पर हो जाए। तो अगले टॉपिक में अगली जानकारी के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए।